जैसे कि हम लोगों ने teaching aptitude के सीरीज़ को स्टार्ट किए थे b.ed entrance exam के लिए, तो ये क्लास नंबर 24 है। इससे पहले 25 क्लासेस, सॉरी 23 क्लासेस हो चुकी हैं, उनको अगर आप नहीं देखें तो देख लीजिएगा। और ये सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं इंपॉर्टेंट है। देखिए अभी हम लोगों को ध्यान देना है क्योंकि एग्ज़ाम आने में 15 डेज, इससे अधिक नहीं है jharkhand b.ed entrance exam के लिए। और teaching aptitude जो है बहुत अधिक मैटर करता है। स्कोरिंग सब्जेक्ट है ये, हम सभी को पता है, 40 मार्क्स का आता है ये। उसके बाद teaching aptitude के बाद आपको ध्यान देना है रीजनिंग में, जो कि 30 मार्क्स का आता है। ठीक है, इन दोनों सब्जेक्ट पर अपना कमांड अच्छा से बनाइए। अभी आप लोग जितना हो सके क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने पर ध्यान दीजिए। अभी नया सब्जेक्ट, नया टॉपिक उठा के पढ़ेंगे, जैसे मनोवैज्ञानिक हो गए, बस उनको क्वेश्चन, उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है और अच्छा स्कोर लाना है। क्योंकि गवर्नमेंट गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए कम से कम हम लोग को 65, कोई भी हो, एसटी वालों को 50 से ऊपर लाना होगा, लेकिन ओबीसी और जनरल जितने भी होंगे 65 से अधिक नंबर लाएँगे तभी उनका सिलेक्शन मतलब गवर्नमेंट कॉलेज के लिए होगा। तो हमें अच्छे से यहाँ पे प्रिपरेशन करना है और अच्छा मार्क्स लाना है। देखिए मेहनत करेंगे तो उसका रिजल्ट पॉजिटिव मिलेगा और मेहनत से भागेंगे, क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पर नहीं करेंगे तो उसका रिजल्ट भी मिलेगा लेकिन नेगेटिव में मिलेगा। इसीलिए आप अगर देखिए 15 क्वेश्चंस ही कीजिए लेकिन उसको समझते हुए कीजिए, क्योंकि जो हम पढ़ेंगे, समझेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे, इस चीज़ को एग्ज़ाम हॉल में भी हम क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। और teaching aptitude में ऐसे कभी भी मत कीजिएगा कि एक बार क्वेश्चन पढ़ लिए और उसका आंसर दे दिए। नहीं, क्वेश्चन को पढ़ना है, ऑब्जर्व करना है कि कहना क्या चाह रहा है, उसके बाद हम, अ, ऑप्शन पर आएँगे। तो इस तरीके से हम लोग करेंगे। और teaching aptitude में आप लोग क्या करेंगे, एलिमिनेशन को, एलिमिनेशन मेथड को अपनाते हुए करेंगे, जिससे कि सही आंसर आपका आ सके। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से चिंपैंजियों पर प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? ये इंपॉर्टेंट है, चिंपैंजियों पर प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन ए जो है पहला कोप्पा के द्वारा, सेकंड है वर्दीमायर द्वारा, कोहलर के द्वारा, उपरोक्त सभी। तो चिंपैंजियों पर सब, जो प्रयोग है वो कोहलर ने किया था। और बिल्ली पर किसने किया था अगर आप, आपको पूछे तो ये कौन है? थार्नडाइक जो हैं, इन्होंने बिल्ली पर अपना प्रयोग किया था। उसका थार्नडाइक का सिद्धांत भी पूछता है, एस आर थ्योरी और भी ऐसे त्रुटि और प्रयास का नियम ऐसे पूछता है। तो इस सब इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको देख लीजिएगा। तो चिंपैंजियों पर प्रयोग किन्हें, किन्हों, किसने किया था? कोहलर ने किया था। देखिए आप लोग telegram group से ज्वाइन हो जाइएगा, जिसमें मैं आपको पीडीएफ दे दूंगी और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही मैं यहाँ पर आपको कराऊंगी।
आप ज़रूर से इनको लगाएंगे। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, इससे पहले भी जो इससे पहले क्लास हुई थी इसमें पूछा गया था। देखिए विलियम वुंट के, के बारे में ये सब इससे पहले वाली क्लास में हुई है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उनको देख लीजिएगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, बच्चों में संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छी तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? संज्ञानात्मक विकास होता क्या है? ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट, संज्ञान का मतलब क्या होता है? जानना होता है, ठीक है। तो बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जाता है? खेल के मैदान में। यहाँ पर देखिएगा सबसे अच्छे, अच्छी तरीके से पूछा गया है, खेल के मैदान में, विद्यालय में, ऑडिटोरियम में, गृह का, गृह में। तो इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर होगा विद्यालय में, ठीक है। ये ऑप्शन सेकंड वाला करेक्ट होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, देखिए bilingual हम लोग चलेंगे, जिस चीज़ को समझने में हम लोग को थोड़ी कठिनाई महसूस हो वहाँ पर हम लोग bilingual चलेंगे। bilingual में क्या होता है कि समझने में इजी होता है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है। देखिए संवेगात्मक यहाँ पर है और इससे पहले क्या था, इससे पहले क्या था यहाँ पर देखिए संज्ञानात्मक था, ठीक है। ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट था, ये जो आप संज्ञानात्मक विकास देख रहे हैं, और ये संवेगात्मक समायोजन जो कि इमोशनल, संवेग का मतलब क्या होता है, इमोशनल होता है, ठीक है। संवेगात्मक समायोजन, emotional adjustment is effective in children, प्रभावी होता है बच्चों में, व्यक्तित्व निर्माण में, कक्षा शिक्षण में, अनुशासन में, और ये सभी। देखिए अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ना है। बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है, तो कैसे, व्यक्तित्व, व्यक्तित्व निर्माण में, कक्षा शिक्षण में, अनुशासन में, तो ये तीनों ही होगा, ये सभी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं फोर्थ नंबर है, एक छात्र में अधिगम पर उसकी आर्थिक स्थिति का विकास, सॉरी उसकी आर्थिक स्थिति का किस प्रकार प्रभाव पड़ता है। एक छात्र है, अधिगम it means learning, ठीक है, जो लर्निंग का मतलब क्या, सीखना होता है। सीखने पर उसकी आर्थिक स्थिति का किस प्रकार प्रभाव पड़ता है। How does the economic condition of a student affect his learning. देखिए अमीर छात्र अधिक अधिगम करता है, इससे बिल्कुल नहीं पड़ेगा, अमीर हो या गरीब हो, इससे लर्निंग सीखने पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। किसी छात्र का प्रभाव नहीं पड़ता, देखिए किसी भी छात्र का प्रभाव नहीं पड़ता, ऑप्शन ये है, हो सकता है। गरीब छात्र कम अधिगम करता है, बिल्कुल नहीं। उपरोक्त में से कोई नहीं। स्कूल, स्कूल में यूनिफॉर्म क्यों बनाया गया है? अमीर परिवार से बिलोंग करता हो या फिर गरीब परिवार से हो, लेकिन स्कूल में क्या होता है, सेम ड्रेस होती है। इसका मतलब क्या है, इसमें कोई भेदभाव नहीं होगा। सीखने पर बच्चे कुछ भी स्कूल में सीखते हैं उस पर किसी भी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता है। अमीरी गरीबी का प्रभाव नहीं पड़ता है। बच्चे स्कूल आते हैं, एक साथ बैठते हैं, एक क्लासरूम में बैठते हैं, वो अमीर घर का बच्चा हो या गरीब घर का बच्चा हो, एक साथ बेंच पर बैठते हैं और सबको एक ही प्रकार से सुविधाएँ मिलती है उनको और उनमें कोई भेदभाव नहीं किया जाता है। तो इसका ऑप्शन सेकंड वाला करेक्ट होगा, किसी भी प्रकार का प्रभाव बच्चों पर नहीं पड़ता है अधिगम सीखने पर। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस, किसके अनुकरण से बालक नया ज्ञान प्राप्त करता है? अनुकरण का मतलब क्या होता है? नकल करना, इमिटेट करना, ठीक है। By imitating which of the following does a child acquire new knowledge. Option देखते हैं, शिक्षकों से, दोस्तों से, माता-पिता से, उपरोक्त सभी। तो देखिए सबसे पहले बच्चा किससे सीखता है? सबसे पहले वो अपने माता-पिता से सीखता है। घर में जो रहेंगे, एक छोटा बच्चा को आप लोग यहाँ पर ले लीजिए, एक छोटा बच्चा है उसको आप ले लीजिए, ठीक है। ये क्या करता है, ये घर में रहता है। छोटे बच्चे जो होते हैं वो अपने माँ माता पिता को देखता है और उनसे सीखता है। बड़े जो भी बोलते हैं, जैसे पापा बोला बच्चा, कोई बड़ा पापा बोलने बोलता है तो बच्चा भी पापा बोलता है, ठीक है। पहले तो माता पिता से वो सीखता है, उसके बाद वो घर से बाहर निकलता है तो इन्वायरमेंट में, उस वातावरण में जितने भी लोगों से वो मिलता है उससे उससे अनुकरण करके सीखता है। जैसे उनके फ्रेंड हो गए, कोई भी आदमी पर्सन हो गया, उनसे सीखते हैं। उसके बाद वो स्कूल जाता है तो शिक्षकों से सीखता है। तो यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से अनुकरण से बालक नया ज्ञान प्राप्त करता है, तो उपरोक्त सभी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, उपरोक्त सभी, शिक्षकों से भी, दोस्तों से भी, माता-पिता से भी। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन लाना क्या कहलाता है? What is the change in behaviour through experience and training challenge. देखिए अनुभव यानी कि एक्सपीरियंस और प्रशिक्षण, ट्रेनिंग के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन आता है। जो भी आपका बिहेवियर है उसमें क्या होता है, चेंजेस आता है, तो वो क्या कहलाता है? प्रेरकों का समन, प्रेरकों का समन, व्यवहार कुशलता, सभ्यता या अधिगम। अधिगम का यही डेफिनेशन होता है। इसका करेक्ट आंसर अभी अधिगम होगा। अधिगम का डेफिनेशन क्या होता है? अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में व्यवहार में परिवर्तन लाना ही जो है अधिगम कहलाता है। तो करेक्ट आंसर होगा फोर्थ वाला। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आदत होती है। आदत क्या होती है, हैबिट क्या होती है, ठीक है। ऑप्शन ए है संवेदनात्मक क्रिया, सेंसरी एक्शन। सेकंड है मूल संवेगात्मक क्रिया, बेसिक इमोशनल फंक्शन। पूर्व अनुभवों की पुनरावृत्ति, रिपीटेशन ऑफ पास्ट एक्सपीरियंस, या फिर उपरोक्त सभी। आदत वही ना कहलाती है जो बार बार इंसान करता है। एक ही पर्सन एक चीज़ को बार बार करता है, उसको ही हम क्या बोलते हैं, हैबिट बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा पूर्व अनुभवों की पुनरावृत्ति, repetition of past experience. Past में जो भी एक्सपीरियंस हुआ है उसी को हम प्रेजेंट में क्या करते हैं, रिपीट करते हैं, तो इसी को क्या बोलते हैं, आदत कहा जाता है। एट नंबर क्वेश्चन है, डैश व्यक्तित्व के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ऑप्शन देखेंगे, इनमें से कौन है जो व्यक्तित्व के विकास में, डेवलपमेंट ऑफ पर्सनालिटी, इसमें व्यक्तित्व के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ऑप्शन ए है अनुवांशिकता यानी कि हेरिडिटी, ठीक है, हेरिडिटी, और सेकंड है पर्यावरण जो कि एनवायरनमेंट होगा, थर्ड है अनुवांशिकता और पर्यावरण, हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट, और थर्ड है परीक्षाओं की संख्या से। तो इसका करेक्ट आंसर देखिए क्या होगा। व्यक्तित्व के विकास में जो पर्सन है उसका पर्सनालिटी में डेवलपमेंट किस तरीका से होता है, वो हेरिडिटी भी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, अनुवांशिकता भी और पर्यावरण भी। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, जो कि अनुवांशिकता और पर्यावरण का मिश्रण ही व्यक्तित्व के विकास का महत्वपूर्ण, विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा और ये इम्पॉर्टेंट भी है, ये बेसिक भी है और आप सभी को पता होना भी चाहिए। बाह्य अभिप्रेरणा में शामिल है। बाह्य अभिप्रेरणा यानी कि अभिप्रेरणा का मतलब पहले तो समझते हैं क्या होता है। अभिप्रेरणा का मतलब होता है मोटिवेशन, ठीक है। मोटिवेशन कैसे होता है? स्टिम्युलस के थ्रू जो है वो मोटिवेशन होता है। तो बाह्य बोला है, एक्सटर्नल मोटिवेशन में क्या इंक्लूड होता है, ये सब चीज़ें यहाँ पर पूछा गया है। तो देखिए, तो सबसे पहले तो ये समझेंगे कि मोटिवेशन के टाइप कितने होते हैं। मोटिवेशन के टू टाइप होते हैं, है ना। आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, टू टाइप होता है। पहला आप लोग लिख लीजिएगा इंटरनल, या फिर इंटरनल को ही इंट्रिंसिक मोटिवेशन कहते हैं, जिसको आंतरिक अभिप्रेरणा। और सेकंड होता है एक्सटर्नल यानी कि एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन, जो कि बाह्य प्रेरणा होता है। इंटरनल यानी कि इंट्रिंसिक मोटिवेशन में क्या होता है, उसमें सेटिस्फेक्शन होती है। इन सब चीज़ों को लिखिएगा, पहले सेटिस्फेक्शन, उसके बाद enjoyment, gain knowledge, revenge, pride and interest, ये सब किस में आती है? ये सब जो है इंटरनल मोटिवेशन में आती है, यानी कि आंतरिक अभिप्रेरणा में आती है। इनको लिख लेना है, ठीक है। ये आंतरिक अभिप्रेरणा हो गया। उसके बाद एक्सटर्नल यानी कि बाह्य अभिप्रेरणा जो यहाँ पर लिखा हुआ है, इसमें कौन-कौन सी चीज़ें आती है। और ये जो बाह्य प्रेरणा है ना, ये जो बाह्य प्रेरणा आती है आउटसाइड एंड इंडिविजुअल, व्यक्ति जो है आउटसाइड यानी कि बाहर से वो क्या करता है, लेता है, जिसमें एक्सटर्नल रिवार्ड सच एज जो एक्सटर्नल मोटिवेशन है वो मनी से भी आता है, पावर से भी आता है, फेम से भी आता है, ग्रेड और प्रेज से भी एक्सटर्नल मोटिवेशन आता है। तो यहाँ पर देखिए प्रशंसा और दोषारोपण यानी कि प्रेज एंड ब्लेम, इससे भी मोटिवेशन होते हैं, यानी कि बाह्य मोटिवेशन इससे भी होता है। प्रतिस्पर्धा यानी कि कंपटीशन भी होता है। दो बच्चे हैं यहाँ पर, दोनों बच्चों को अगर कहा जाए कि आप लोग जो है, दोनों बच्चों को ए बी सी डी बोलने दिया जाए, ये बच्चा भी बोल लेगा तो दूसरा बच्चा भी सोचेगा कि ये जो ए वाला बच्चा है और ये बी है मान लीजिए, तो ये जो ए अगर बोल देगा तो दूसरे बच्चे को भी उसमें क्या होगी, मैं भी बोलूँगा। इस तरीके से जो है कंपटीशन के थ्रू भी जो है मोटिवेट होते हैं स्टूडेंट, ठीक है। पुरस्कार और दंड से, रिवार्ड एंड पनिशमेंट से भी बच्चे मोटिवेट होते हैं। देखिए यहाँ पर बोला जाएगा कि क्विज होगा जिसमें पांच पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो पांचों के आंसर देगा उसको टॉफ़ी या फिर कुछ भी दिया जाएगा। ऐसे करके मोटिवेट करते हैं रिवार्ड। तो बच्चे बच्चे उस चीज़ से भी क्या हो जाते हैं, मोटिवेट होते हैं, ठीक है। और जैसे कि ए बी है, ए कुछ अच्छा करता है इसकी तारीफ़ कर देते हैं हम लोग, और बी नहीं करता है तो इससे बी नहीं करता है तो इससे थोड़ा सा मतलब बोलेंगे कि ए जो है बी से ज़्यादा जानता है, तो इससे भी जो है बच्चा क्या हो जाएगा, मोटिवेट होगा। इस तरीके से भी मोटिवेट कर सकते हैं, ये एक्सटर्नल में आता है। फिर परिणामों का ज्ञान, नॉलेज ऑफ रिजल्ट, इससे भी बच्चे मोटिवेट होते हैं। तो ये सभी ही क्या है, बाह्य अभिप्रेरणा में शामिल है, यानी कि एक्सटर्नल मोटिवेशन में इंक्लूड हैं ये सभी। प्रशंसा, praise and blame, competition, reward and punishment से भी, नॉलेज ऑफ रिजल्ट से भी। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, टेंथ नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सी एक महत्वपूर्ण गतिविधि बच्चों को सीखने के लिए सक्षम बनाती है? सक्षम बनाती है यहाँ पर पूछा गया है। Which one of the following is an important activity that enable children to learn, सीखने के लिए सक्षम बनाती है। देखिए यहाँ पर ये नहीं कर देना कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन आए हुए थे जैसे कि बच्चे को मोटिवेट कैसे करना है, उसमें पुरस्कार ये सब चीज़ें थे थी, तो यहाँ पर जो है मोटिवेट नहीं करना है, यहाँ एक्टिविटीज़ को सीखने के लिए जो सक्षम होती है, बच्चों को सक्षम बनाती है, उस चीज़ को यहाँ पर देखना है। संवाद, पुरस्कार ये नहीं होगा, पुरस्कार दे करके बच्चे को मोटिवेट किया जा सकता है, सीखने के लिए सक्षम उसको नहीं बना सकते। व्याख्यान भी नहीं होगा, निर्देश निर्देश भी नहीं होता। इसका करेक्ट आंसर होगा संवाद, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी एक महत्वपूर्ण गतिविधि बच्चों को सीखने के लिए सक्षम बनाती है? तो संवाद विधि जो है बच्चों को सीखने के लिए सक्षम बनाती है। तो ये आज देखिए, आज हम लोगों ने दस क्वेश्चन किए हैं और एक वीडियो में इससे पहले तुरंत कुछ देर पहले ही अपलोड की हूँ, जो है मोटिवेशन के ऊपर था, ठीक है। मोटिवेशन में कौन-कौन से कैरेक्टर होने चाहिए, ऐसे कुछ था, वो आप लोग देख लीजिएगा। टेक्निक्स ऑफ मोटिवेशन था, उसको देख लीजिएगा क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है।
Techniques for motivating the student student को किस तरीके से मोटिवेट किया जाता है उसके ऊपर वो वीडियो था, आप लोग देख लीजिएगा। और वहीं से जो है मोटिवेशन से अगर क्वेश्चन आएगा तो हो जाएगा हमसे। और देखिए आज हम लोग दस किए हैं और इससे पहले हम लोगों ने ये सब किए थे। विलियम वुंट मनोवैज्ञानिक ने क्या बताया था, विलियम वुंट किस प्रकार के मनोवैज्ञानिक थे, इन सब, ये सब क्वेश्चन हम लोग पहले कर चुके थे। आप लोग वीडियोज़ को ज़रूर से देखिएगा, सीरीज़ को फॉलो कीजिएगा, ओके। तो चलिए फिर आज का इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।